Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने बहुत ही प्यारा और ये आप डिज़ाइन तो देख ही रही होंगी कि कितना प्यारा नज़र आ रहा है चोटी के शेप में। आप इसे टोपी बनाएँगे तो बहुत ही प्यारा नज़र आएगा, साथ ही बहुत मोटा हो जाता है बनने के बाद। तो आप इसे टोपी कैप वगैरह जो बेबीज़ के होते हैं या बड़े बच्चों के भी होते हैं, तो गर्ल्स बॉयज़ आप किसी के भी टोपी में आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। ये साथ ही मोजे में भी बना सकती हैं और जैसे फुल बाजू के कार्डिगन वगैरह बनाती हैं तो उसमें भी आप इस पैटर्न को बना सकती हैं। और बनाना बहुत ही आसान है, मैं अभी आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊंगी। और साथ ही ये प्यारा सा बॉर्डर है जो स्टार्टिंग में ही बनेगा, आपका लाइनिंग जो बॉर्डर में बनेगा, तो उसे भी मैं अभी बना करके आपको बताऊंगी कि कैसे आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कुछ कमेंट करना है, कुछ नहीं आ रहा है तो उसे आप मुझे ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं आपको बताऊंगी। और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बनाते हैं फटाफट इस डिज़ाइन को। तो यहाँ पे क्या करना है, बारह नंबर का सिलाई लेना है जिससे आपको बॉर्डर बनाना है। तो उसमें आपको स्टार्टिंग में क्या करना है, जो भी ऊन का आप बना रही हैं तो जितने भी आपको लंबे फंदे बनाने हैं, जैसे हंड्रेड बनाना है, टू हंड्रेड बनाना है, उसी हिसाब से आपको यहाँ पे मैं यहाँ फोर लाइन करके ऊन को ले रही हूँ ताकि थोड़ा मोटा हो जाएगा तो डिज़ाइन बहुत अच्छे से नज़र आएगा नीचे साइड में। तो इस तरीके से पहले आपको जो ज़्यादा जितना ज़्यादा बनाना है उतना ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हमें क्या करना है, इस तरीके से फंदे बना लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे डबल कर लिया है, फिर एक आराम से इस तरीके से फंदे बना लेने हैं खींच के, और फिर इसको सिलाई को हमें इस फंदे में डाल करके इस तरीके से टाइट कर लेना है। अब हमें क्या करना है, जैसा आप हमेशा बनाती हैं कि ये जो अंगूठे वाले फंदे होते हैं इसको हमें इस तरीके से लेने रहते हैं और फिर एक इस तरीके से फंदे लेकर के इसके ऊपर से ला करके छोड़ देना रहता है। तो हमें सेम इसी तरीके से बनाना है। तो ये हो गया। अब क्या करना है, हमें इस अंगूठे के उनको हमें ऐसे रखना है और ऐसे लेना है इसमें, और ये वाला सिंगल वाला ऊन जो है इसके ऊपर से ला करके रखना है और इस वाले ऊन को हमें ऐसे ऊपर से ला करके बस ऐसे ही छोड़ देना है और खींच लेना है। देखिए खींच लेंगी, उसके बाद फिर हमें एक फंदे ऐसे बनाना है और एक फंदा हमें ऐसे बनाना है। देखिए फिर से एक फंदा ऐसे, जो हमेशा हम सिंगल फंदे बनाते हैं, और एक फंदा हमें ऐसे बनाना है, ऐसे लेकर के फिर उनको लाना है, इसके ऊपर से लाके ऐसे छोड़ देना है। देखिए एक बार ध्यान से देखिए, ऐसे लेना है, ऐसे छोड़ना है और ये वाला फंदा हमें अंगूठे में ऐसे रखना है और ऊन को ऐसे रख के फिर वापस इसके ऊपर से ला करके हमें ऐसे छोड़ देना है। देखिए ये हो गया। अब ऐसे लेना, ऐसे करके ऊपर से ला करके हमें छोड़ देना है।
देखिए फिर इसी तरीके से आप बनाइएगा तो ये डिजाइन जो है आपका फंदे का बन जाएगा। जब ज़्यादा बना लेंगी तो अच्छे से मालूम पड़ेगा कि कैसे मतलब अच्छा दिख रहा है। ये हो गया। फिर इधर से ऐसे लेकर के ऐसे ला कर के ऐसे कर लेना है। तो इसी तरीके से फंदे प्लस मैं बॉर्डर बना लेती हूँ। तो ये फंदे मैं थोड़े और बीन लेती हूँ। तो फंदे बना लेने के बाद आपको क्या करना है, आराम से सिंपल सा ही मैं आपको बॉर्डर बता देती हूँ बनाने के लिए, जो कि आप आसान तरीके से बना सकती हैं। जैसे एक फंदा सीधा बीनेंगे, ऊन को अपनी ओर लाएंगे, एक फंदा उल्टा बीनेंगे, ऊन को पीछे लेकर के जाएंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे, ऊन को अपनी ओर लाएंगे, एक फंदा उल्टा बीनेंगे। तो ये जो है ना आपको बॉर्डर बना लेना है सभी फंदों में। ये दो दो फंदे एक साथ रहेंगे तो इसे सेपरेट करना है, अलग-अलग करना है। देखिए तो इसी तरीके से पूरी सिलाई मैं बना लेती हूँ। अब आप यहाँ तक बना ली हैं, जितना ही चौड़ा आपको बॉर्डर बनाना है उस, उस हिसाब से बना लीजिए। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, पहले फंदे उतार लीजिए और तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, एक दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे हो गए। अब चौथे फंदे को हमें क्या करना है, इस तरीके से लेना है और इसमें डबल ऊन को फंसा करके ऐसे सीधे बीन लेने हैं। फिर ऊन को अपनी ओर लाएंगे, दो फंदे उल्टे बीनेंगे, एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बीनेंगे, ऊन को पीछे करेंगे और तीसरे फंदे को इस तरीके से डबल ऊन करके लपेट के सीधे बना लेंगे। फिर ऊन को अपनी ओर लाइए, दो फंदे उल्टे बीनिए, ऊन को पीछे तीसरे फंदे में डबल ऊन करके लपेटना है। फिर वापस से एक और ये दो फंदे उल्टे, तीसरे फंदे को इस तरीके से लपेटना है। तो पहली सिलाई आपको जो है सामने से राइट साइड से ऐसे ही बनाना है। जितने भी आपने फंदे बनाए हैं उसमें आपको इसी तरीके से बीनना है। दो फंदे उल्टे, तीसरे फंदे में डबल ऊन करके लपेटना है। ये हो गया लास्ट के एक फंदे उल्टे। अब देखिए फर्स्ट रो आपको इसी तरीके से बना लेना है राइट साइड से। अब हमें सेकंड रो बैक साइड से क्या करना है, जिसमें हमने डबल ऊन करके लपेटा है उसमें वापस से हमें डबल ऊन करके ही लपेटना है। जैसे कि पहले फंदे उतार लीजिए और इस फंदे को ऐसे ही रखिए पीछे से और इसे डबल ऊन करके लपेटना है और ये इस तरीके से खोल लेना है। ऊन को पीछे करिए और दो फंदे सीधे बीन लीजिए, एक दो, फिर ऊन को अपनी ओर लाइए, फिर इसको डबल करिए जो उसमें पहले ही हमने डबल करके ऊन लपेटा था उसमें। फिर वापस से दो फंदे सीधे, उनको लपेट के बनाएँगे। दोनों साइड से सीधे और उल्टे दोनों तरफ से हमें उनको जो इसमें डबल लपेटे थे इसमें हमें उसी तरीके से बनाना है। तो दो सिलाई बनने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। तीसरी सिलाई भी हमें सेम रिपीट करना है। ये दो फंदे उल्टे, उनको पीछे, तीसरी फंदे में सीधे बीन के डबल ऊन करके लपेटना है। फिर उनको अपनी ओर लाना है। दो फंदे उल्टे बीनने हैं, एक और ये दो, फिर उनको पीछे करना है, इसमें डबल ऊन करके लपेटना है। तो इसी तरीके से हमें पूरा कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, अब जब जैसे ही आपका फोर लाइन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा सिलाई बना करके कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। तो अब हमें क्या करना है, इसमें पहले फंदे उतार लेके दो फंदे जो हमेशा उल्टे बीनते इसे उल्टा बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे और ये वाले फंदे जो डबल ऊन करके लपेटे हैं उसे खोलेंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, चारों फंदों को खोल लेना है और ये लास्ट वाले फंदे को सिलाई में ऐसे उठा लेना है। और फिर यहाँ पे क्या करना है, ये चारों फंदों को सिलाई में ऐसे रखना है और इसके ऊपर से लाके हमें ऐसे ये वाला फंदा जो है लास्ट वाला इसके ऊपर से लाके छोड़ देना है। देखिए अब ये चार फंदे आ गए एक साथ में। तो अब इसमें हमें क्या करना है, इस तरीके से डबल ऊन कर करके लपेटना है। देखिए ये हो गया। फिर उनको अपनी ओर लाइए और दो फंदे उल्टे बीनिए, उनको पीछे करिए, फिर इन फंदों को छोड़िए जो डबल करके ऊन करके लपेटे थे, कुछ इस तरीके से। ये हो गया। ये लास्ट वाले को सिलाई को इन करना है और ये चारों फंदों को ऊपर ला कर रखना है और इसे हमें इसके ऊपर से ला करके ऐसे छोड़ देना है। फिर ये चार फंदों को हमें लेना है और इन चार फंदों में डबल ऊन करके ऐसे लपेटना है। देखिए फिर से देख लीजिए, दो फंदे बीच में गैप दिए हैं जो उल्टे बनेंगे, उनको पीछे करेंगे। इस डबल वाले फंदे को ऐसे खोलना है और ये लास्ट वाले फंदे को ऐसे सिलाई में चढ़ाना है। चारों फंदों को उसके ऊपर से ला करके ऐसे छोड़ देना है। ये हो गया। अब इन चार फंदों के बीच में से ऐसे डबल ऊन करके लपेटना है।
पूरी सिलाई आपको ऐसे ही बना लेना है। देखिए, एक, दो, तीन, चार, फिर इसको लाएँगे और इन चारों के ऊपर से ला के ऐसे छोड़ देंगे। ये हो गया। अब इसको हमें ऐसे डबल करके बनाना है। तो इसी तरीके से पूरी सिलाई हम बिन लेंगे। तो पूरी सिलाई हो गई कंप्लीट, कुछ इस तरीके से बन गया। अब जो है हमें बैक साइड से वापस से जो फंदे हमने डबल बनाए हैं उसमें डबल ही बनाना है। जैसे ये हो गया ना, फिर वापस से इसमें बैक साइड से भी उनको डबल बनाना है। और जो सीधे फंदे हैं उसे सीधे फंदे बिनेंगे। देखिए बैक साइड से मालूम पड़ेगा आपको कि कौन से फंदे कैसे बनाना है। इसमें डबल है तो डबल बना लेंगे, उनको पीछे करेंगे और फिर दो फंदे सीधे बीनेंगे। फिर से डबल है तो डबल बना लेंगे, उनको पीछे दो फंदे सीधे। तो इसी तरीके से इसमें भी हमें फोर्थ सिलाई तक लेके जाना है, तो हमें इसी तरीके से बना लेना है। तो ये सेकंड सिलाई हो गया। सो अब नेक्स्ट जब भी आपका फोर्थ सिलाई कंप्लीट हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से नजर आएगा। तो इसमें हमें वापस से क्या करना है, इसी पैटर्न को रिपीट करना है। कैसे करना है देखिए, ये दो फंदे उल्टे बिनेंगे और ये जो डबल ऊन को लपेटा हुआ है इसे खोल लेंगे वापस से, एक दो तीन और ये चार, पूरा चारों फंदे खोलेंगे। और ये जो है चार फंदे पहले वाले, इसमें हमें सिलाई को इन करना है और प्लस ये चार फंदे को ऊपर रख के और ये चारों फंदों को इसके ऊपर से ला करके हमें ऐसे छोड़ देना है। और फिर ये चार फंदों में हमें डबल ऊन करके लपेटना है। देखिए इस तरीके से ऊन को पीछे करेंगे और ये चार फंदों में डबल ऊन करके लपेटेंगे। देखिए इस तरीके से। तो ये चोटी वाला जो है सेफ आपका बनता चला जाएगा। एक बार ध्यान से देखिए कैसे करना है। दो फंदे उल्टे, उनको पीछे, ये डबल ऊन वाला जो है इसे खोल लेना है ये, और ये चारों फंदों को वापस से सिलाई में लेंगे और इन चारों के ऊपर से ला करके हमें ऐसे छोड़ देना है। हो गया। अब इन चारों फंदों में हमें ऐसे डबल ऊन करके लपेट लेना है। देखिए तो ये चोटी के शेप में जो है डिजाइन बनता चला जाएगा। तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। तो कैसे देखिए, ये हो गया, खोलेंगे इसे चारों को, वापस से चारों को सिलाई में ले करके इसके ऊपर से ला के हमें ऐसे छोड़ देना है और फिर इन चारों को नेक्स्ट डिजाइन के लिए डबल ऊन करके लपेट लेना है। तो पूरी मैं सिलाई बना लेती हूँ। सो फ्रेंड्स देखिए कंप्लीट हो जाने के बाद कुछ इस तरीके से आपको ये पैटर्न नज़र आएगा और जब आप ज़्यादा बना लेंगी तो कुछ इस तरीके से नज़र आने वाला है ये डिज़ाइन। देखिए यहाँ पर मैंने ज़्यादा भी बना करके रख लिया है। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को डिज़ाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.